OCD का ज़िक्र किया आपने। OCD बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें नहीं पता है।
हम्म।
अर्बन एरियाज़ में तो फिर भी लोगों को नॉलेज है, लेकिन रूरल एरियाज़ में लोग कहते हैं कि अ, ये कौन सी बीमारी है, ये है क्या?
जी, जी। हम्म। हाँ।
लोग पागल समझने लगते हैं कि भाई ये हाथ बार बार क्यों धो रहा है।
जी, जी, जी।
हाइजीन आप बहुत ज़्यादा रहने लग जाते हैं, मतलब ओवर आप करने लग जाते हैं।
जी। हम्म।
क्या एक साइकेट्रिस्ट इस चीज़ को ठीक कर सकता है और इस चीज़ से निकलने में साइकेट्रिस्ट कैसे अपने पेशेंट की मदद करता है?
हम्म। जी, जी। देखिए OCD एक बहुत ही गंभीर तरह की समस्या है, मानसिक समस्या है।
हम्म।
OCD obsessive compulsive disorder. तो इस इस बीमारी में क्या होता है कि इंसान को एक ही तरह के बार बार रिपीटेड थॉट्स आने लगते हैं।
जी। हम्म।
जैसे उसको बार बार लगेगा कि उसके अगर हाथ साफ हैं, उसके आसपास की चीज़ें भी साफ हैं, तो भी उसको बार बार लगेगा कि शायद कहीं कुछ गंदा है, शायद अभी भी पूरी तरह साफ नहीं हुआ।
हम्म। जी।
और फिर वो क्या करते हैं, उसको उनको बेचैनी होने लगती है सोच सोच के कि अभी तो गंदा है सब कुछ।
हम्म।
उनको बार बार जाके उनको साफ करना पड़ेगा, धोना पड़ेगा। ये लोग बार बार हाथ धोने लगते हैं, बार बार सफाई करने लगते हैं और काफ़ी टाइम लग जाता है।
हम्म। जी, जी।
जैसे आपने बिल्कुल ठीक कहा कि शहरों में तो फिर भी अवेयरनेस की वजह से लोग समझने लगते हैं कि शायद ये प्रॉब्लम है।
हम्म।
थोड़े रूरल एरियाज़ में, गाँव में उनको लगता है कि ये अपने आप को कंट्रोल क्यों नहीं कर पा रहे, क्योंकि देखिए मानसिक स्वास्थ्य में क्या है कि आपको फिजिकली आप बिल्कुल ठीक दिखते हो सामने वाले इंसान को, उसको लगता है प्रॉब्लम क्या है इसको, ये चाह के कंट्रोल कर सकता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। जी।
तो तो वो बड़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन होती है फैमिली के लिए भी, और कई बार तो सालों लग जाते हैं समझने में।
और कई बार हम नहीं समझ पाते कि सामने वाले को क्या परेशानी हो रही है।
हम्म।
हमने कोविड काल देखा, वो हमारे लिए वर्स्ट एक चीज़ थी जो पूरी दुनिया ने देखी।
हम्म।
भारत में भी बहुत लोग इस समय पे डिप्रेशन में चले गए, स्ट्रेस में रहने लगे, वो नहीं समझ पाए।
हम्म।
बहुत सारे लोगों को कोविड हुआ, वो रिकवर हुए, लेकिन फिर भी उन चीज़ों से नहीं निकल पाए हैं।
हम्म।
डिप्रेशन एक ऐसी चीज़ है जो बहुत ज़्यादा इस पर अब बात होने लगी है, पहले नहीं हुआ करती थी, लेकिन अब लोग समझने लगे कि हाँ डिप्रेशन एक प्रॉब्लम है, एक बीमारी है जिससे लोगों को निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो डिप्रेशन में जब आप आते हैं, कौन सा ऐसा स्टेज है जब हमें मनोचिकित्सक से मिलना मिलना चाहिए कि अब बहुत हो गया, अब आपको मिलना चाहिए, अब क्योंकि जो पानी है वो सर से ऊपर हो चुका है।
हम्म। जी। तो देखिए मैं ये बताना चाहूँगा कि डिप्रेशन बहुत कॉमन है।
हम्म।
हम में से सब लोग कभी ना कभी ऐसे दिनों से गुजरे होंगे जब हमारा मन अच्छा नहीं था, हमारा शायद काम करने का मन नहीं कर रहा था, हम बड़ा थके हुए फील कर रहे थे।
जी।
ये ये एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन तक किसी के साथ भी हो सकता है।
हम्म। यानी अगर आप कंटिन्यू दो हफ्ते तक इन सब चीज़ों से जूझ रहे हैं, ये स्टेज हो गई आपकी फर्स्ट स्टेज, तो आपको मिलना चाहिए डॉक्टर से।
हाँ। हाँ, हाँ। जी, जी। कई बार ऐसा भी होता है, ये ये तो एक एक उसकी डेफिनेशन है।
हम्म।
कई बार ऐसा भी होता है कि इतनी गंभीरता होती है दिक्कतों की कि आप चार दिन में ही इतना, चार या पाँच दिन, मतलब दो हफ्ते से कम में इतना बुरा फील कर रहे हैं, तो तब आपको ऐसा वेट नहीं करना है कि दो हफ्ते तक वेट करेंगे।
हम्म। हम्म।
तब तब हमें उनके सिम्टम्स की गंभीरता को भी देखना होता है।
जी।